हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब channel LWD job में। नए राज्य से vacancy, नया विज्ञापन जारी किया गया है BIRLA GROUP OF SCHOOL से, जिसमें ऑल सब्जेक्ट में vacancy है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है, कुछ जो सब्जेक्ट है वो मैंने मेंशन कर ही दिए हैं। पीजीटी के टीचर्स जैसे फाइन आर्ट है, फिजिकल एजुकेशन है, dance, political science, history, geography, biology, maths, chemistry, commerce के कैंडिडेट के लिए भी जो है सब्जेक्ट हैं, कंप्यूटर टीचर की है, आईपी की, इंग्लिश की, फिजिक्स की। ऐसे ही ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, Hindi, English, Sanskrit, maths, arts, geography, economics. PRT में English, Hindi, Sanskrit, maths, science, SS, arts, dance, ऐसे और भी जो है सब्जेक्ट रहेंगे। बिना अनुभव के आप APPLY कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है, कोई परीक्षा भी नहीं देनी है। सैलरी जो है पीजीटी के टीचर्स की 65,000 पर मंथ रहने वाली है। चलिए देख लेते हैं कैसे जो है APPLY करना है, किस राज्य की vacancy है, जिसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। Sarla BIRLA PUBLIC SCHOOL, Sarla BIRLA GROUP OF SCHOOLS में vacancy है और इसमें जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, हाईलाइट्स में सेकंड नंबर पर एप्लीकेशन फॉर्म है, इसी में आप लोगों को डिटेल information मिल जाएगी। 2025-26 नए सेशन के लिए इस पर क्लिक कर लें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में कैसे APPLY करना है, last date जो है वो 15 अक्टूबर 2024 है। किस पोस्ट के लिए आप APPLY करेंगे, किस सब्जेक्ट में, तो अभी आप ध्यान से देख लें कि पोस्ट अप्लाइड फॉर यहाँ पर क्लिक कर लें। जैसे वाइस प्रिंसिपल के लिए आपको APPLY करना है, हेडमिस्ट्रेस के लिए PGT, TGT, PRT, trainee teacher, foreign language teacher, sports coach, counsellor, wellness teacher, special educator, AI, publication executive, ठीक है। ट्रेनी टीचर्स जहाँ कोई भी अनुभव नहीं मांगते हैं, इस पर क्लिक कर लें। अब जैसे कि आपको सब्जेक्ट देखने हैं, सपोज टीजीटी में कौन से सब्जेक्ट में vacancy है और आपको APPLY करना है तो टीजीटी पर क्लिक कर लें। अभी आगे जो है इस पर क्लिक करना है, सारे सब्जेक्ट आपको दिखेंगे, ठीक है। ये सब सब्जेक्ट हैं टीजीटी के लिए, जैसे कि हिंदी है, हिंदी के लिए क्लिक कर लें। उसके बाद जो है आपको पूरा फॉर्म भर लेना है, ये पूरा फिल कर लेंगे, जो भी आपकी जर्नल information है, एकेडमिक information है। और यहाँ पर अनुभव पूछ रहे हैं, अगर अनुभव नहीं है तो ज़ीरो कर दें। अगर अनुभव है एक साल का, दो साल का, जो भी है, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे। Brief narrative on your professional ideology 500 से 1000 वर्ड। अभी आपको जो है ये जो टीचिंग लाइन है इसमें या फिर जो भी पोस्ट में आप APPLY कर रहे हैं तो इसमें जो है आपकी क्या विचारधारा है वो आपको यहाँ पर लिखनी है 500 से लेकर 1000 वर्ड तक, ठीक है, ये आप समझ गए। नेक्स्ट जो है यहाँ पर अपलोड फोटो जो कि 100 के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, और यहाँ पर चूज़ फाइल में आपका जो है स्कैन किया हुआ सिग्नेचर अपलोड कर देना है, लास्ट में सबमिट, ठीक है। बाकी ये पूरा जो है ये पूरा भर लेंगे कि आपने जो है जैसे कि आप टीजीटी के लिए APPLY कर रहे हैं तो यहाँ पर B.ED, B.ED की पूरी डिटेल भर लेंगे, ग्रेजुएशन की डिटेल भरनी है, ट्वेल्थ की भरनी है, टेंथ की भरनी है, ठीक है, या फिर अदर कोई क्वालिफिकेशन है तो वो आप यहाँ पर कर सकते हैं, या मास्टर डिग्री भी अगर आपने किया है और टीजीटी के लिए APPLY कर रहे हैं तो ये भी कर सकते हैं। सारे ऑप्शन हैं यहाँ पर। अब नेक्स्ट जो है आपको बता देती हूँ, जैसे कि पीजीटी के लिए APPLY कर रहे हैं तो पीजीटी पे क्लिक करना है, यहाँ पर जाना है, जितने भी सब्जेक्ट हैं वो आपको नज़र आ जाएंगे, ठीक है। ये सब्जेक्ट आपको पीजीटी में नज़र आ जाएंगे, तो आप अपना सब्जेक्ट चूज़ करेंगे और उस पर क्लिक करेंगे और पूरा फॉर्म भरेंगे। बाकी यहाँ देखें how to APPLY, कैसे APPLY करना है। Eligible candidate can fill and submit the online application form along with the recent scan photograph and brief narrative 500 से 1000 वर्ड तक। मैंने आपको बता दिया है किस बारे में लिखना है। आप टीचिंग के बारे में ही लिखेंगे क्योंकि वही आपका प्रोफेशन है, और इसमें आप क्या सोचते हैं, क्या विचारधारा है आपकी, वो आपको लिखनी है। 500 से 1000 वर्ड तक में 15 अक्टूबर 2024 तक APPLY करना है। नोट में इन्होंने लिखा हुआ है, वैसे Hindi medium, English medium candidate सभी APPLY कर सकते हैं, आपकी बस सब्जेक्ट में कमांड होनी चाहिए और आपके पास जो है डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। Candidate should be fluent in English, तो आपकी जो है बुक्स इंग्लिश में ही रहेंगी तो इंग्लिश में ही पढ़ाना होगा। आप किस मीडियम से पढ़े हैं ये मैटर नहीं करता। कंप्यूटर की नॉलेज थोड़ी हो। NEP 2020 ये जो है इसकी नॉलेज आप ज़रूर रखें और गूगल पे सर्च कर लेना है आपको NEP 2020 इसके बारे में, ठीक है।
ये आपको पढ़नी है अच्छे से, क्योंकि इंटरव्यू में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, परीक्षा तो नहीं है। जो शॉर्टलिस्टेड करेंगे कैंडिडेट को उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सैलरी तो इसमें काफ़ी अच्छी रहती ही है। बिरला पब्लिक स्कूल आप जानते हैं, ये ग्रुप ऑफ स्कूल में सैलरी जो है, जिस भी राज्य से ये वैकेंसी निकालते हैं तो सैलरी काफ़ी अच्छी दी जाती है। जिनकी एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा उनको उसके अकॉर्डिंग सैलरी ज़्यादा दी जाएगी, जो फ्रेशर हैं उनको उनके अकॉर्डिंग जो है सैलरी कम रहेगी। द सिलेक्शन या appointment is subject to verification of requisite document. Vacancy जो है कहाँ से है, तो झारखंड राज्य से है। इससे पहले भी जो है बिरला पब्लिक स्कूल पिलानी rajasthan से वैकेंसी आई थी, वो आप लोगों को बताई गई। अभी सरला बिरला पब्लिक स्कूल ये ग्रुप ऑफ स्कूल है, एक नहीं कई स्कूल हैं इसके अंदर, तो झारखंड राज्य से है। इसमें सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है, कोई एग्ज़ाम नहीं है, इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू आपका जो है सब्जेक्ट अच्छा जो है उसमें आप पढ़ा सकें। N E P two thousand twenty आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, और अपना जो है इंट्रो आप इंग्लिश में तैयार रखें। बस इतना ही। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.